श्री सद्गुरू महराज की जय परमाराद्य संद्गुरू महर्शी में ही प्रमहंजी महराज का प्रवचन युक्ति से देखो तो विंदू निकल आएगा प्यारे लोगों शंत अस्तूति में हम लोगों ने यह पढ़ा विंदू ध्यान विधी नाद ध्यान विधी शरल शरल जग में परचारी अभी भी इसका पाठ किया है सब्द ध्यान विधी क्या है इसको अशानी से संतों ने परचारित किया है कहां परचार किया है शर्व सधारन में, यहां सर्व सधारन पढ़े अनपढ़े, जमीन जगह वाले नहीं, जमीन जगह वाले, संतमत का ज्ञान और खास विंदू ध्यान और नाद ध्यान सब के सब जान गए हैं प्रचार की उप्योगिता यही है, पहले विंदू ध्यान सिखो, फिर नाद ध्यान सिखो, विंदू कहते हैं किसको, जिसका अस्थान हो, परिमान नहीं हो, परिमान से मतलब मोटाई, चोडाई, लंबाई, ये सब कुछ ना हो, तो क्या ऐसा चिन बाहर में देखा है? ऐसा चिन बाहर में हो ही नहीं सकता, इसके लिए अंदर में देखो, और बाहर देखना छोड़ दो, आँखे बंद कर लो, बाहर देखना छोड़ जाएगा, दिन हो वारात, आँखे बंद करने पर अंधकार मालुम होगा, उनमें युकती से देखो, तो विंदू निकल पल्टु शाहब ने कहा है, काजर दिहे से काभया, ताकन को ढवनाई, ताकन की गति है न्यारी, एक टक लेवई ताकी सोई है पी की प्यारी, ताके नैन मिरोरी, नहीं चित अंतर टारे, बिन ताके केही काम, लाख को नैन शवारे, ताकन में है फेर, फेर काजर में नाही, भंगी मिली जो नाही, नफा क्या जोग के माही, पल्टू सनकारत रहे, पीए को खिन खिन माही, काजर दिहे से काब हया, ताकन को ढवनाही, ताकने में फेर है, कैसे देखो, आखे बंद करके देखो, डीम है, पहले उजला, फिर काला, फिर पुतली है, उस पुतली में देखने की शक्ती है, उस देखने की शक्ती को, या दोनों आखों की शक्ती को मिला कर एक जगह है, एक टक देखो, बाहर में भी कोई कर सकता है, तो उसको हम मना नहीं करते, लेकिन बड़ा मुश्किल है बाहर में देखना, आखे खोल कर देखने से बहुत चीजे देखी जाती हैं, उनको छोड़ कर देखना कठीन है, हमारे यहां के योगी लोग आखे बंद करके देखते थे, एक समय राजा परिक्षित वहां पहुँचे, जहां शमीक मुनी आखे बंद करके ध्यान कर रहे थे, ध्याना वस्था में रहने के कारण राजा परिक्षित का वे आदर नहीं कर सके, इसलिए राजा परिक्षित ने शमीक मुनी के गले में मड़े हुए शाप को लपेट दिया, यह बात जब शमीक मुनी के पुत्र को मालुम हुई तो उन्होंने राजा को शाप दिया, इस ग्यवत गीता का भगवान स्री कृष्ण ने कथन किया, वे कृष्ण भगवान कौन थे? अभी भी लोग उन्हें यादव कहते हैं, यदुवांसी वे जाने जाते थे, वे उस यदुवांस में किस साखा के थे? उस साखा का नाम वृष्णी वनस था, इसलिए उन्हें गीता में वार्षने भी कहते हैं इसलिए भगवान श्री कृष्ण को केवल यादव कहने से नहीं बनेगा जो अपने को यादव कहते हैं उनको श्रीमद भागवद गीता पढ़ने चाहिए भगवान शंकराचारी को जगद गुरू कहते हैं मैं भगवान श्री कृष्ण को जगद गुरू कहता हूँ, नो तो उनके ऐसा कोई राय नितिग्य हुआ, ना उनके ऐसा कोई योगेश्वर हुआ, ना उनके ऐसा कोई योग विद्ध हुआ, उन्होंने कहा कि अस्थिर आशन से बैठो, दिशाओं को छोर कर तब देखो, गी जान योग का अध्याय है, जैसा भगवान कृष्ण में ने गीता में देखने बताया है, उसको साफ कर दिया है, शूरदास जी ने कहा, नयन नाशी का अग्र है, तहां ब्रह्म्य को बास, अवी नाशी विन्शय नहीं, हो शहज जोती प्रकास, इस तरह देखो, जहां सुना भी जाता है, इसलिए पल्टू शाहब ने कहा, विन्दू में तहनाद बोले, रैन दिवस शुहावनंग, ये दोनों चीजें विन्दू और नाद ध्यान हो गई, विन्दू ध्यान कैसे करें, और नाद ध्यान कैसे करें, दोनों आखों की दृष्टियों को, धारों को एक जगह करके देखो, तो विन्दू का उदय हो जाएगा, ये वह कालपनिक नहीं, परत्यक्स जोतिर में विन्दू होगा, उपनी सितकार ने कहा, लिखा है, तेजोह विन्दू परंग ध्यानंग विश्वात्म हिर्दे संस्तितम, अर्थात तेजश विन्दू का ध्य नान ही परमध्यान है, और वहीं से नाद सुनने में आने लगज जाता है, नाद परमात्मा से जा मिलाता है, क्योंकि नाद का उदय या आविरभाव इस्वर से होता है, इसलिए उस नाद की साधना कीजिए, शाधो शब्द साधना कीजिए, यही शब्द से परगट भयशव, सोई शब्द गही लीजिए, शब्द ही गुरु शब्द सुनी सीश भे, शब्द सो विर्ला भुझे, सोई शिष्य सोई गुरु महातम, यही अंतर गति सुझे, शब्द वेद पुरान कहते हैं, शब्द सब्ठ हरावे, शब्द सूर मुणी संत कहते हैं, शब्द भेद नहीं पावे, शब्द सुनी भेश धरत हैं, शब्द कहे अनुडागी, शट दर्शन शब शब्द कहते हैं शब्द कहे वैरागी शब्द माया जग उत्पानी शब्द केरी पशारा कहे कवीर जहां शब्द होते है तवन भीद है न्यारा यह शंत कवीर शब्द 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 को करे शब्द की आशा पंथी पंखी शिवू नीत राता नानक शब्द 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 पचाता हाट वाट शब्द का खेलू विनू शब्द क्यों होवे मेलू शारी श्रिष्टी शब्द के पाचे नानक शब्द घटए घटी आशे विन्दू का ज्ञान नहीं हो तो शब्द का ज्ञान नहीं होगा मेरा जुकाओ इसी तरफ है भगवान स्री कृष्ण केवल गोप लोगों के गुरु माने जाएं ऐसी बात नहीं संसार भर के वे गुरु थे श्री मदभागवद गीता के अनुवाद के लिए शायद ही कोई भासा बच गई हो जिसमें उसका अनुवाद न हुआ हो इस परवचन का शेश अंतिम भाग अगले परवचन पाठ में यह परवचन विहार राजा अंतरगत पुर्णिया जेले के जहाली गाट गौँ में दिनांक 6.11.1980 को हुआ था श्री शद्गुरु महराज की जय